हेलो फ्रेंड्स इस स्काई टैक की तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले आपको प्ले स्टोर ओपन करना है एंडेन सच आई एफ्टी टी तो यह हमारा एफ्टी टी एप है यह ओफिशल गूगल एप है मतलब इसको गूगल नहीं बनाया है तो आई इसकी कुछ डेटेल्स प्लाल लेते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं यह Amazon Alexa and also with Google Assistant के साथ वर्क करता है and also with 600 other apps जैसे ट्विटर, Facebook, Telegram and other Google Apps and you can see official Google Apps तो चलिए इसको इस्टोर करते हैं पर यह पहले से इस्टोर है तो चलिए इसको ओपन करते हैं इसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफीस आएगा आपको लोगिं करना है पर यहां पर मैं पहले से लोगए हूँ तो माई अपलेट्स में आते हैं यहां आप अकाउंट देख सकते हैं यहां पर यह मेरा अकाउंट है आपको इसको डिट भी कर सकते हैं और दूसर अकाउंट एड भी कर सकते हैं जैसे कि फेस्बुक और गूगल अकाउंट तो चलिए एक नहीं अपलेट्स बनाते हैं तो उसके लिए आपको जाना होगा एपलेट्स सेक्शन पर माई अपलेट्स इसको जिस तरीके की अपलेट्स होंगी यह पहले से बनी हुई है आमें अपनी नहीं बनानी है तो माई अपलेट्स आपको माई एपलेट्स पर जाना है माई एपलेट्स पर जाने के बाद आपको उपर प्लस आइकन यानि कि एड आइकन पर क्लिक करना है यहाँ पर इप इस देन डेट यानि कि अखर ये हुआ तो ये हुआ इप इस देन डेट तो आपको प्लस दिस पर करना है उसके बाद यह कुछ टाइम लेगा लोडिंग में अब आपको यहाँ पर गूगल एसिटेंट के लिए सर्च करना है तो यह हमारा गूगल एसिटेंट आ गया है इसको स्लेक्ट कर लेते हैं यह गूगल एसिटेंट है और यहाँ पर यह दे रखा है अगर हम यह बोलाएं यह बोलाएं इस तरीके से तो हम इसको कनेक्ट कर लेते हैं यह जर्ट करने के लिए आपसे एकाउंट की वेरिफिकेशन मांगेगा तो यस अकाउंट को आपने पेले लोगें के लिए सेट करायों उसALLY को सेलेक्ट कर दीजिए यहां मैं समय टाइक के सब्सक्राशल द्यूक्शल करकना हो और इसको अलाव कर दीजिए अब इसको के बोलें तो उस क्या होगा तो यहां पर हम डालते हैं what do you want to say हम क्या कहना चाहते हैं तो what's your owner name यह what's my name मेरा नाम क्या है इसी को आप दूसरी तरह से क्या लेख सकते हैं क्योंकि हम इसको किसी और तरीके से भी बोल सकते हैं अगर हम थोड़ा बहुत इधर उदर बोलें तो what is your owner name what's my name यह Google tell me my name यह similar है अगर यह keywords आएंगे तो Google हमारा नाम बताएगा अब यहाँ पर what do you want to assistant to say in response बदले में हमारा assistant हमसे क्या कहेगा अगर हम यह अपना नाम पूछें यहा लखें तो my owner name is skytech experiments यहाँ पर अपना नाम देख सकते हैं जैसे आपको जो भी नाम होगा यहाँ पर दीजिए अगर आप इसको run कराएंगे तो हमने इसके बाद create पर करना है तो मारा यह पहला हो गया उसके बाद हमें dead पर करना है if this then dead यहाँ पर आपको notification select करनी है यह email के नीचे notification दे रहके इसको select करना है यह आपको notification send करेगा आपके नाम की तो यहाँ पर message पर applet रन की जगे है आप उपना नाम दिख सकते हैं जो भी आपको question ask होने के बाद send करना है तो यहाँ मैं लग देता हूं यहाँ पर टेक experiments and then click on create action तो यहाँ पर मेरा applet बनना है इसको यह बाद हमें बेंद चुका है अब हमें finish पर click करना है तो यह लोड़ी हो रहा है यह लोड़ी ट्राई करते हैं तो यह हमारा applet बन चुका है जैसा कि आप दिख सकते हैं अब यहाँ पर कुछ recommendations है जो कि हम करना चाहें तो अब मतलब इस तरीकी सौर कर सकते हैं हमें कुछ नहीं करना तो अब हम चलिए इससे अब टेस्ट करके देखते हैं आपको google stand खोलना है और बोलना है जैसे कि मुझा तो वाट इस माइन नेम फट से बोलते हैं तो वाट इस जो आउनर्स नेम तो जैसा कि आपने देखा जो नाम मैंने वहाड़ा लाता वही मोबैल ने वोला my owner is skytech experiments और आपको open notifications BI from IFTTT app बट आपको यहां एक बाद ध्यान रख लिए जिस अकाउंट को आपने IFTTT में जोइन किया हूँ वही आपका google assistant का होना चाहिए और यहां पर आप देख सकते हैं कि मेरी applet कब किस time पर run हुई आप यहां पर details में जाकर check करते हैं कि trigger कितने में बजे और कबरल हुई और उसने क्या करा और फ्रेंड्स अगर आपको इस तरह की और मीडियो चाहिए जैसे की weather applet जो आपको email भीजिए जब weather करा वो तो उसके लिए मैं चैनल को सब्स्क्राइब कीजिए थैंक्यू